कार्यक्रम में श्रोताओं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हमारे बीच हैं डॉक्टर आकृति गुप्ता। आज का विषय है स्त्रियों में बांझपन, कारण, लक्षण और उपचार। और डॉक्टर आकृति गुप्ता इनफर्टिलिटी एक्सपर्ट हैं। आपसे जानेंगे इसके पीछे क्या मुख्य कारण है और वो कौन सी नई तकनीकें हैं जिसके माध्यम से एक स्त्री माँ बन सकती है। डॉक्टर आकृति गुप्ता, हम सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं इस कार्यक्रम में और आपसे जानना चाहेंगे कि माँ बनना एक बहुत बड़ा उपहार है, उसका सपना होता है माँ बनना। माँ बनने में वो कौन सी दिक्कतें हैं जिस कारण ये बांझपन आ जाता
धन्यवाद सबसे पहले आपका मुझे यहाँ इनवाइट करने के लिए। तो बांझपन जो पहले बेसिक मैं आपको बताऊँ जिसे इनफर्टिलिटी कहा जाता है, ये लगभग 15 से 20 प्रतिशत जो है कपल्स में होता है।
हम्म।
आप सिर्फ महिलाओं को ही नहीं अब हम गिनते, हम एक पति पत्नी को देखते हैं एक नज़रिए से कि एक कपल है, उनमें बांझपन है, ना कि सिर्फ महिला में, क्योंकि 50 प्रतिशत ऐसी कंडीशंस होती हैं जिसमें महिला में इन्वॉल्वमेंट रहती है और कुछ 50 प्रतिशत ऐसी रहती हैं जिसमें पुरुषों की रहती है और कभी-कभी दोनों में भी हो सकती है।
जी जी। जी। जी।
तो इसीलिए as a couple as a whole देखा जाता है तो 15 से 20 प्रतिशत ऐसे लोग रहते हैं जिनमें कि बांझपन की समस्या देखी जाती है।
हम्म हम्म।
अगर हम महिलाओं की बात करें, क्या मुख्य कारण हो सकते हैं उनमें, तो महिलाओं में अंडों के विषय में जो कि अंडादानी रहती है उसमें कोई दिक्कत आ सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल मोस्टली आजकल आप पॉलीसिस्टिक ओवरी का नाम सुनते हैं, या फिर अंडों की जो नंबर है उनकी संख्या या उनकी क्वालिटी में कमी आ जाना, जो कि उम्र के साथ भी हो सकता है, उम्र से पहले भी हो सकता है, किसी बीमारी के कारण भी हो सकता है। इसके अलावा ट्यूब्स जो रहती हैं, ट्यूब्स का खराब होना, फेलोपियन ट्यूब्स का खराब होना, और बच्चेदानी के कुछ ऐसे कारण होना, कुछ बच्चेदानी में बीमारी होना जैसे कि टीबी की या फिर कोई फाइब्रॉइड, रसोली जिसे आम भाषा में कहा जाता है, उन सब चीज़ों के कारण भी बांझपन हो सकता है।
डॉक्टर आकृति गुप्ता, इन कारणों पर हम बाद में विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन विवाह की एक सही उम्र क्या है और वो कौन सी आयु है जिसे हम रिप्रोडक्टिव एज कहते हैं?
आइडली अगर आप रिप्रोडक्टिव एज की बात कर रहे हैं तो हमारे हिंदुस्तान में वैसे 25 से 45 ये एक एज ग्रुप माना जाता है जिसमें कि नॉर्मल आप देखेंगे कि मेजॉरिटी जो महिलाएं हैं 25 और 30 के करीब शादी करती हैं।
हम्म।
पर आप कहें कि शादी की उम्र और बच्चा पैदा करने की कोई आइडियल एज है, तो मैं आपको आज भी कहूँगी कि एक जो बच्चा पैदा करने की आइडियल एज है वो वही है जब एक महिला रेडी है बच्चा करने के लिए, और वो महिला रेडी 20 पे भी हो सकती है, 25 पे भी हो सकती है, 35 या 40 पे भी हो सकती है।
तो क्या बढ़ती आयु भी एक कारण हो सकता है?
हाँ जी, ज़रूर। बढ़ती आयु, बढ़ते हमारे करियर अपॉर्चुनिटीज़, बढ़ती हमारी ज़रूरतें कि हमें आज अपने करियर में ये हासिल करना है, और हमारे एक टाइमलाइंस हैं कि हमें 25 में ये करना है, 30 में ये करना है, 35 तक ये करना है। तो वो टाइमलाइंस, हमारा करियर, हमारा स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट, हमारा खान पीन, पोल्यूशन, ये सब फैक्टर्स भी कहीं ना कहीं आपको इन बांझपन में एक्ट करते हैं।
आमतौर पर भारतीय प्लान नहीं करते हैं बच्चे का आगमन और ये एक्सीडेंटली भी होता है।
हम्म।
तो ये बताएँ कि वास्तव में कब ये माना जाए कि हाँ बांझपन की समस्या है?
हाँ जी।
ये एक्चुअली अगर आप एक डेफिनेशन रखें, क्योंकि हर एक महिला चाहे उसकी शादी को दो साल हुए हों या एक साल हुआ हो, ज़रूरी नहीं है उसको बांझपन हो। क्योंकि ये ज़रूरी है कि एक साल तक महिला और पुरुष ने जो है ट्राई कर रहा है बच्चे के लिए और पूरे एफर्ट्स के साथ ट्राई किया है, वन ईयर मिनिमम उनको हुआ होना चाहिए। अगर एक साल की you know सारा उन्होंने तैयारी करी, सब कुछ ठीक से किया, सोच समझ के हर प्लान किया, फिर भी बच्चा ना हो तो आप बांझपन से जो है पीड़ित होते हैं और उसीलिए उसी समय आपको एक डॉक्टर की सहायता की आवश्यकता पड़ती है।
जब ऐसे कपल्स आपके पास आते हैं डॉक्टर आकृति, तो कौन सी जांचें हैं या कौन से प्रश्न आप उनसे करती हैं?
मोस्टली जब ऐसे कपल्स हमारे पास आते हैं, सबसे पहले उनकी जो हिस्ट्री रहती है, जिसे हम कहते हैं कि वो किस तरह, मतलब क्या उम्र, कहाँ के, क्या प्रोफेशन में हैं, कब तक साथ थे, कब तक साथ नहीं थे, कुछ बेसिक चीज़ें जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें शायद हम ये ढूंढ पाएँ कि कहीं एक्चुअली ये बांझपन से पीड़ित हैं भी कि नहीं, या सिर्फ ये सोसाइटी के प्रेशर में आकर अस्पताल आ गए हैं, या अपने माँ बाप ने कह दिया कि दो साल हो गए शादी को या तीन साल हो गए तो बच्चा नहीं हो रहा, तो कुछ लोग उस प्रेशर में भी आके हॉस्पिटल पहुँच जाते हैं। तो पहले ये देखना ज़रूरी है कि ये एक्चुअली बांझपन से डेफिनेशन में फिट हो रहे हैं कि नहीं, तभी उनका इलाज शुरू किया जाता है, तभी उनकी जांचें शुरू की जाती हैं। तो सबसे पहले हिस्ट्री ली जाती है, उसके बाद चेकअप किया जाता है, एक रूटीन गायनी चेकअप होता है, फीमेल का भी होता है और मेल का भी होता है। उसके बाद हम कुछ जांचें दी जाते हैं और बेसिक आप कहेंगे कि तीन ही ऐसी जांचें हैं जो हर जगह होती हैं। उसमें से पहली रहती है अंडे की जांच जो महिलाएँ महिला में होती हैं और उसके लिए हम अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल करते हैं। दूसरी रहती है उनकी ट्यूब की जांच, उसके लिए हम कुछ टेक्निक्स रहती हैं जिनको एचएसजी या फिर अल्ट्रासोनोग्राफी के द्वारा हम चेक करते हैं। और तीसरी रहती है हस्बैंड में, पुरुष में उनकी सीमेन की जांच, जो कि शुक्राणु देखने के लिए कि किस तरह की जो है शुक्राणु की मात्रा है, उसकी क्वालिटी कैसी है और फंक्शंस कैसे हैं। तो थोड़ा बहुत ये बेसिक तीन जांचें हैं जो आई थिंक सभी को पता होनी चाहिए।
यदि इन जांचों में, जैसे आपने कहा कि हस्बैंड की सीमेंट की जांच, अगर उसमें जो शुक्राणु की कमी है या उसकी मोबिलिटी की समस्या है, तो फिर क्या आप समझाते हैं और क्या इसको एक मेल एक्सेप्ट भी करता है?
अगर आप ये क्वेश्चन मुझसे चार साल या पाँच साल पहले पूछते तो शायद मैं कहती कि मेल एक्सेप्ट नहीं करता है, बट आज मैं देख रही हूँ कि सोसाइटी चेंज हो रही है और लोग अवेयर हो रहे हैं और आजकल मेल्स बड़ी बार खुद ब खुद भी आ जाते हैं अस्पताल और अगर वाइफ को भी नहीं लाते, और ये देखने के लिए कि उनको कहीं पता चल जाता है कि उनमें दिक्कत है और वो कोशिश करते हैं कि उनका सब चेकअप हो, हर एक टेस्ट हो जिसमें कहीं ना कहीं कोई फैक्टर मिल जाए और वो इलाज करा पाए। तो आई थिंक मेल एक्सेप्ट करते हैं आजकल और हस्बैंड वाइफ दोनों उसमें टुगेदर एक डिसीजन लेते हैं और डिपेंड करता है कि क्या है फैक्टर। पहले अगर अगर कोई चीज़ आती भी है सीमेन एनालिसिस में या शुक्राणु की जांच में, हमें ढूंढना पड़ता है कि रीजन है कहाँ, क्या वो करेक्ट हो सकता है कि नहीं हो सकता। अगर वो डेफिनेटली करेक्ट हो सकता है तो हम उसको करेक्ट करते हैं और इम्प्रूवमेंट आने का गुंजाइश हो तो हम इलाज का वेट करते हैं। बट अगर कोई चीज़ करेक्ट नहीं हो सकती तो हम इलाज पर चलते हैं।
अब इलाज की बात करते हैं कि इलाज किस तरह का होता है और कितना समय लेता है, क्योंकि जो हमारा समाज है वो बांझ स्त्री के प्रति बहुत अच्छी धारणा नहीं रखता और उसको कई बार ताने भी सुनने होते हैं।
हम्म। नहीं रखते। हम्म। आज भी आप पूछेंगे रोज़ आई थिंक ओपीडी में कोई ना कोई मरीज़ ऐसा ज़रूर आता है जो महिला रोती ज़रूर है।
हम्म।
और वो इसलिए नहीं रोती कि उसके हस्बैंड ने उसे कुछ कहा है, वो इसलिए रोती है कि उसके आस पड़ोस के लोग, उसके रिश्तेदार उसको बुरी नज़र से देखेंगे और उसको बार बार ये पूछेंगे आप डॉक्टर के पास गए कि नहीं गए, और उसी को ही पूछेंगे, शायद फैक्टर मेल में ही हो। तो ऐसा रहेगा आई थिंक, और मुझे लगता है आगे दस साल तक ये चीज़ भी शायद हमारा समाज एक्सेप्ट कर ले और ये चीज़ महिलाओं को ना फेस करनी पड़े। तो जो इलाज रहता है वो हम हर एक पेशेंट का, हर एक कपल का अलग रहेगा, क्योंकि कोई भी मरीज में वो दोनों सेम कारण कभी भी नहीं देखे आज तक मैंने अपनी प्रैक्टिस में। और हर किसी का इलाज, हर किसी का समय प्रेगनेंसी तक का डिफरेंट है। हम बस मदद कर सकते हैं वो कारण ढूंढने के लिए, उसके प्रति इलाज देने के लिए। और आज भी हम ट्रीटमेंट शुरू करने से पहले पेशेंट को यही काउंसिल करते हैं, यही तरह से स्टेप्स होंगे, इस तरह से आप बच्चे की ओर जाएंगे, बट आपको ये बताना मुश्किल है कि आपको बच्चा महीने में होगा या एक साल लगेगा या दो साल लगेंगे, क्योंकि हर किसी की एक्सटेंट ऑफ प्रॉब्लम, बीमारी अलग है।
डॉक्टर आकृति, लगातार हम सुन भी रहे हैं और देखते हैं जगह जगह लिखा होता है इनफर्टिलिटी एक्सपर्ट और आईवीएफ टेक्निक से बच्चा पाएं। ये थोड़ा बताएं हमारे श्रोताओं को कि ये जो टेक्निक है आईवीएफ, ये क्या है?
हम्म हम्म। आईवीएफ एक आर्टिफिशियल रिप्रोडक्टिव टेक्निक है जिसमें कि हम आर्टिफिशियल तरीके से बच्चा बनाते हैं। एक आम भाषा में समझाया जाए, जैसे नॉर्मल एक महिला और पुरुष जब संबंध बनाते हैं, फर्टिलाइजेशन रहती है और बच्चा जो है महिला के ट्यूब में बनकर बच्चेदानी में चिपकता है। तो एक नॉर्मल प्रोसेस, इसी प्रोसेस को हम उस महिला के शरीर से बाहर एक लेबोरेटरी में करते हैं, तो इसलिए आर्टिफिशियल है, लेकिन बच्चा उन दोनों का ही है। तो एक मिथ जो लोगों के दिमाग में है कि बच्चा उनका नहीं हो, तो डर है उनके दिमाग में कि आईवीएफ में ऐसा हो जाएगा। तो सबसे पहले ये एक बात है कि आर्टिफिशियल का मतलब यही है कि शरीर के माध्यम से हम बाहर निकलकर उसको एक लैब में बना रहे हैं, आंखों के नीचे, माइक्रोस्कोप के नीचे, और फिर उसको माँ की जो लेडी है, मतलब महिला है, उनकी बच्चेदानी में डालते हैं। चिपकने का काम उसका खुद का है, हम सिर्फ वहीं तक देख सकते हैं कि वो अंदर कैसे डला। तो इससे आप कहें कुछ चीजें ऐसी हैं जब किसी महिला को अंडे की मात्रा कम होती है, किसी आदमी को पुरुष में जैसे शुक्राणु की कमी है या जीरो है, या किसी की ट्यूबें बंद हैं जिसमें नेचुरल तरीके से बच्चा ना हो पाएगा, तो उन ऐसे कारणों में हम आईवीएफ की ओर जाते हैं। या फिर कोई ऐसी महिलाएं जिनको साल काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं शादी के, जिनकी उम्र बढ़ जाती है थर्टी फाइव से ज़्यादा, तो भी हम आईवीएफ की ओर जाते हैं। तो ये एक तरह से बच्चा होने का चांस भी बढ़ाता है और समय जो बच्चा होने में अब आपको चाहिए अगले, तो वो थोड़ा कम कर देता है।
तो ये सरोगेसी क्या है फिर?
सेरोगेसी अलग है, एक तरह से वो आईवीएफ तो है जिसमें कि हम बच्चा बाहर बनाते हैं, तो वो एक अलग टेक्निक हो गई। सेरोगेसी एक अलग चीज़ हो गई। तो आप सेरोगेसी उसको बोलते हैं जब एक अन्य महिला का जो बच्चेदानी का, ठीक है, सपोज करते हैं आप रेंट पे ले रहे हैं उसको, आप एक आम भाषा में समझना चाहें तो आप एक अन्य महिला की बच्चेदानी को यूज करके अपना ही बच्चा उसमें ग्रो कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उस महिला की बच्चेदानी उतनी अच्छी नहीं है। तो ये एक मेडिकल कंडीशन होती है जिसकी वजह से डॉक्टर आपको हेल्प करते हैं कि आपको बच्चा सिर्फ सेरोगेसी द्वारा ही हो सकता है, और हमेशा सेरोगेसी के लिए भी आपको डेफिनेटली पहले आईवीएफ कराना पड़ेगा, क्योंकि तभी वो बच्चा जो आपकी बच्चेदानी में डलना था अब वो सेरोगेट की बच्चेदानी में डलेगा।
आईवीएफ की जो सक्सेस रेट है वो कितनी है डॉक्टर?
देखिए, अगर आप बात करें आईवीएफ की सक्सेस रेट तो वो डिपेंड करती है पाँच छः चीज़ों पे, जैसे कि पहले किस कारण से आईवीएफ हो रहा है, और फिर दूसरा पेशेंट का आईवीएफ हो रहा है उसकी उम्र कितनी है, और तीसरा कि अगर उनमें नहीं हो रहा तो डोनर में हो रहा है।
जी।
तो इन तीनों में ना आपको अलग-अलग सक्सेस रेट्स मिलेंगे और वो एक वेरिएबल रेंज रहेगी। कभी भी किसी का ये नहीं रहेगा कि आपको हर सेंटर में वो 25 ही मिलेगा या किसी में 40 ही मिलेगा, वो वेरी करेगा, एक रेंज होगी। तो बेसिकली जो हम आईवीएफ स्पेशलिस्ट यूजुअली महिलाओं को बताते हैं, अगर सब फैक्टर्स ठीक हैं, जैसे किसी महिला के सिर्फ और सिर्फ यही इशू है कि उनको बहुत साल हो गए हैं शादी को, अंडे की मात्रा सही है, पुरुषों में हर चीज़ सही है, बस ट्यूब भी ठीक थी, पर यही एक कारण है, तो उस केस में 35 से 40% चांस रहता है कि उनको प्रेगनेंसी हो सकती। और ये चांस ये नहीं है कि पहली बारी में जो बच्चा डाला, ये एक क्यूमुलेटिव रेट रहता है। क्यूमुलेटिव मतलब एटलीस्ट तीन साइकिल्स बच्चा डालने के, ना आईवीएफ। आईवीएफ और बच्चे डालने में फर्क रहता है। कभी-कभी आईवीएफ में अधिक बच्चे बनते हैं जो कि दो से तीन बार भी आप डाल सकते हैं अलग-अलग समय पे। तो अगर कोई महिला दो से तीन बार वो बच्चे डलवाती है या आईवीएफ करवाती है तो उनका चांस किसी ना किसी एक प्रेगनेंसी का उनमें से 35 टू 40% रहेगा, जो कि बहुत सी जगहों पे एक्सप्लेन नहीं किया जाता और पेशेंट पैनिक कर जाता है।
तो अब हमारे श्रोताओं को ये बताएँ कि क्या ये जो इलाज है ये महँगा है या एक आम आदमी के बस में है?
ये डेफिनेटली एक आम आदमी के बस में है, क्योंकि आप ये नहीं मैं कह सकती कि हर जगह पे सेम कॉस्ट रहेगी। कुछ प्राइवेट सेंटर्स में आपको बहुत ज़्यादा भी महँगा मिल सकता है और ये वेरी कर सकता है जिस जगह पे आप रहते भी हैं। अगर आप मेट्रोज में जाएँगे तो कॉस्ट आपको ज़्यादा मिलेगी, अगर आप सेकेंड ईयर सिटीज़ में रहेंगे तो आपको शायद कॉस्ट थोड़ा कम मिले। तो ये रीजन के हिसाब से भी वेरी कर सकता है, बट मेरे हिसाब से आज की डेट में हर एक जो जगह है आप इसकी अप्रॉक्सीमेट कॉस्ट लेके चलें तो आई थिंक 1.5 लाख इतना मिनिमम अमाउंट लग जाता है। मैं बीस तीस हज़ार ऊपर भी ले सकते हैं आप, और दो लाख तक के अंदर अंदर होना सही है।
डॉक्टर साहब, ये तो नई टेक्निक की आपने बात की, आपने सक्सेस रेट भी बताया और जो लोग निराश हैं वो निश्चित तौर पर आईवीएफ को अपना सकते हैं। लेकिन हम कारणों की बात करते हैं। आपने बताया कि पीसीओडी एक कारण है, फैलोपियन ट्यूब में कुछ गड़बड़ी हो, यूट्रस में टीबी की समस्या हो, रसोली की समस्या हो, ये बड़ी समस्या है और इनका निदान होना ज़रूरी है। तो ख़ास तौर से हम लड़कियों की बात करें, आजकल पीसीओडी की समस्या बहुत ज़्यादा है, तो इसके पीछे कारण क्या है और यदि है तो इसके लिए सचेत हो जाना चाहिए?
इसके लिए देखिए पीसीओडी एक तरह से एक जेनेटिक फैक्टर उसका आज की डेट में काफ़ी उस पर स्टडीज़ आ रखी हैं। पहले कहा जाता था कि खान पान, डाइट ये सब के कारण पीसीओएस होता है, बट आजकल ये भी कहा है कि जेनेटिक फैक्टर जितना इंपॉर्टेंट है उतना फैक्टर इन्वायरमेंट का भी इंपॉर्टेंट है। तो आप जेनेटिक्स तो चलो आप बदल नहीं सकते, वो तो सेम रहेगा, जिस तरह हाइपरटेंशन आपकी फैमिली में रहेगा या डायबिटीज़ आपकी फैमिली में रहेगा, पीसीओएस का अगर आपकी मदर या बहन में है तो आप में आएगा कॉम्पोनेंट। आप एक इन्वायरमेंट को प्रिवेंट कर सकते। तो जिस तरह से अगर आप खाने में हेल्दी डाइट रखें, जिस प्रकार हेल्दी का मतलब घर का खाना खाएं, बाहर का fast food, junk food, processed food ना खाएं, चिप्स वगैरह प्रोसेस जो भी पैकेज में मिलता है पैक मार्केट में, फ्रोजन, बहुत सी चीज़ें हो गई, डेजर्ट्स जो होते हैं आपको बड़ी पसंद हैं, चॉकलेट्स और सब रिफाइंड शुगर से बनी हुई चीज़ें, ये सब का खान पान आप रोज़ ना करके कभी हफ्ते में एक बार करें तो वो जो वर्ग है महिलाओं का, जिस एज ग्रुप 15 से 25 के बीच, जब ये ज़्यादा टेंडेंसी रहती है लोगों की और बच्चों की कि इस तरफ जाने की, उस टाइम पे अगर उनको एजुकेशन मिले इस लेवल की कि आप न्यूट्रिशन में क्या खा सकते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
मैं ये पक्का कह सकती हूँ कि कोई भी व्यक्ति खुद ब खुद अपने पैर पे कुल्हाड़ी नहीं मारेगा।
जी।
मतलब अगर हम ये चीज़ न्यूट्रिशन एस्पेक्ट घर पे भी समझाएं और स्कूलों में भी बताएं कि आपको ये खाना चाहिए, तो मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा गलत काम करेगा।
अब यूट्रस के टीबी की या रसोली की बात करते हैं तो डॉक्टर साहब इसके लिए इलाज संभव है और जैसे ही लक्षण प्रकट हो तो इसका इलाज कराया जाना चाहिए?
मोस्टली टीबी जो है बच्चेदानी की ऐसी कंडीशन है कि पता चलता ही नहीं है और इसीलिए इतना हद तक डैमेज हो जाता है कि जब महिला इनफर्टिलिटी के लेवल पे पहुंचती है, बांझपन पे लेवल पे पहुंचती है, तब जाके क्लियर होता है कि हाँ ये एक कारण रहा है। क्योंकि आपको पता है हमारे देश में टीबी की संख्या काफ़ी ज़्यादा है और बड़ी बार खांसी का टीबी तो आइडेंटिफाई हो जाता है, बट जो टीबी बच्चेदानी का है कभी-कभी most of the times 80% times में इसका कोई भी सिम्टम ही नहीं आता पेशेंट को, तो काफ़ी डिले हो जाता है। और जब आप उस लेवल तक पहुंच जाते हैं कि आपको बच्चा करने की आवश्यकता होती है, उस टाइम पे डिटेक्शन होता है। हाँ, उस टाइम आप डेफिनेटली इसकी जो ट्रीटमेंट है आर एन टी सी पी के अंडर वो लेते हैं, उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पे जा सकते हैं, बट वो टीबी का इलाज लेना बहुत ज़रूरी है।
तो डॉक्टर आकृति गुप्ता, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे श्रोताओं के साथ आपने साझा की, लेकिन एक बात, क्योंकि समाज में बदलाव की हम अपेक्षा कर रहे हैं और सकारात्मक सोच चाहते हैं हम कि लोग इस तरह से आगे बढ़ें, लेकिन इस बांझपन को लेके अभी भी समाज में सोच बदली नहीं है, तो क्या कहना चाहेंगे आप इस कार्यक्रम के माध्यम से?
हम्म। मैं यही कहना चाहूँगी कि जिनको भी अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम है या आपके कोई आस पड़ोस में ऐसा है जो अभी सुन रहे हैं, उनको लगता है कि उन्हें किसी विशेषज्ञ के पास जाना चाहिए, तो इसको छुपाना नहीं है, चाहे वो महिला में है या चाहे वो पुरुष में है, जाके एक सही विशेषज्ञ के को दिखाइए, ना कि किसी भी डॉक्टर को। किसी को डॉक्टर को दिखाना आप ही गलत कर रहे हैं। जैसे किसी फिजिशियन को दिखा दिया, कभी किसी सर्जन को दिखा दिया, कभी किसी और को दिखा दिया मेन डॉक्टर को, तो बेसिकली विशेषज्ञ के पास जाना ज़रूरी है, क्योंकि हर किसी को उस तरह से नज़रिए से इसको देखना नहीं आएगा, उस तरह से परखना नहीं आएगा और उसमें पेशेंट इधर से उधर टाइम सिर्फ वेस्ट करेगा। टाइम वेस्ट करने से समय बढ़ेगा और इलाज की जो आपकी चांसेस हैं सक्सेस के, वो और घटते चले जाएंगे।
तो डॉक्टर आकृति गुप्ता, आज आप इस कार्यक्रम में आई, इस महत्वपूर्ण बातचीत के लिए आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Thank you, नमस्ते।